अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे हमारे पास Trigonometry का एक ये टेबल दिया गया है जो हम फर्स्ट ईयर की exercise10.1 वगैरह के लिए हम यूज़ करते होते हैं। इसे याद करना काफ़ी मुश्किल है, इतना लंबा टेबल, तो इसे याद करने का एक आसान तरीका मैं आप लोगों को बताती हूँ। उसके लिए आप लोगों ने पहले ए फोर क्वाड्रेंट बना लेने हैं, जिस तरह पहले सिखाया था आप लोग को। ये फर्स्ट, यहाँ से हमने स्टार्ट करना है और एंटी क्लॉकवाइज जाना है। क्लॉक इस तरह चलती है, हमने इस तरह जाना है एंटी क्लॉकवाइज। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक हो गया। उसके बाद एक लफ्ज़ आप लोगों ने याद रखना है, acts, A C T S, acts. इसे हमने इसमें लिखना है और हमने इसे क्लॉकवाइज लिखना है। ये स्टार्ट यहीं से करना है। इसमें लिख लेना है ए सी टी एस। ए मतलब ऑल पॉजिटिव, जितने साइन कोस टेन जितने भी छः के छः सारे के सारे यहाँ पे पॉजिटिव होंगे। सी मतलब कॉस और उसका उलट क्या होता है हमारे पास, सीकेन। कॉस भी पॉजिटिव, सीकेन भी पॉजिटिव, इसके अलावा बाकी जितने भी आएंगे वो सारे हमारे पास नेगेटिव आ जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास टेन और उसका उलट क्या होता है कॉट, ये पॉजिटिव होंगे। उसके अलावा बाकी सारे के सारे इस क्वाड्रेंट में हमारे पास थर्ड क्वाड्रेंट में सारे के सारे बाकी इन दोनों के अलावा नेगेटिव होंगे। यहाँ पे हमारे पास साइन और साइन का उलट हमारे पास होता है कोसीकेन, ये दोनों पॉजिटिव और इसके अलावा बाकी जितने भी होते हैं Trigonometric फंक्शन वो सारे यहाँ पे नेगेटिव होंगे, लेकिन फर्स्ट में सारे के सारे पॉजिटिव होंगे। ये आप लोगों ने याद रख लेना है। अब बाकी जो है इसको देख के सॉल्व करना है। और एक चीज़ यहाँ से जहाँ से ये स्टार्ट होता है यहाँ पे हमारा ज़ीरो डिग्री होता है, यहाँ पे नाइन्टी, यहाँ पे हमारा होता है वन एटी, यहाँ पे टू सेवेंटी, फिर यहाँ पे दोबारा आके जब कंप्लीट हो जाता है एक सर्कल तो वो थ्री सिक्सटी हो जाता है। इसे हम पाई नाइन्टी को पाई बाई टू भी कहते हैं, एटी को पाई और टू सेवेंटी को थ्री पाई बाई टू और इतने थ्री सिक्सटी को टू पाई। अगर ये याद नहीं रहता तो बस ये नाइन्टी का पाई बाई टू याद रख लें। पाई बाई टू में पाई बाई टू ऐड किया हमारे पास आ गया पाई, पाई में फिर हमने पाई बाई टू ऐड किया हमारे पास आ गया three pi by two, three pi by two में फिर पाई बाई टू ऐड किया तो हमारे पास आ गया टू पाई। अभी हमने इस सारे टेबल को इसके मदद से सॉल्व करना है। कैसे करना है, एक चीज़ ये जहन में रखनी है कि ये जिस तरह ये फ्रैक्शन में दिए गए पाई बाय टू और थ्री पाई बाय टू, मतलब ये ये वाली लाइन वाले, ये दोनों जहाँ भी आ जाएंगे वहाँ पे हमने उलट कर देना फंक्शन को। मतलब अगर साइन होगा हमने उसकी जगह कॉस लिख देना है, कॉस होगा तो साइन लिख देना है, और हमारे पास अगर टेन होगा तो हमने उसकी जगह लिख देना है कॉट, और अगर हमारे पास कॉट होगा तो हमने उसकी जगह टेन लिख देना है। हमारे पास अगर सीकन होगा तो कोसीकन लिख देना है, कोसीकन होगा तो सीकन लिख देना है। ठीक हो गया। ये इधर ये भी लिख देती हूँ मैं आप लोगों को। साइन जहाँ आएगा वहाँ हमने लिख देना है कॉस, और कॉस जहाँ आएगा उसकी जगह साइन लिख देना है। ठीक हो गया। टेन जहाँ भी आएगा उसकी जगह हमने कॉट लिख देना है, और जहाँ कॉट आएगा उसकी जगह हमने टेन लिख देना है। जहाँ हमारे पास सीकेन आएगा वहाँ हमने कोसीकेन लिख देना है, और जहाँ कोसीकन आएगा वहाँ हमने सीकन लिख देना है। अब देखते हैं इसे हमने बनाना किस तरह है। अब पहला जो हमारे पास दे दी है sine pi by two minus theta. अब इन्होंने पाई बाय टू दे दिया है, फ्रैक्शन में आ गया है, पाई बाय टू दे दिया है, तो हमने क्या लिखना है, साइन का उलट लिख देना है। साइन का उलट क्या होता है, कॉस, और हमने इसको इसको अकॉर्डिंग हमने इसे लिखा है ना, तो बाकी हमारे पास क्या रहेगा, थीटा, वो लिख देना है। अब हमें देखना है इसके साथ प्लस आएगा या माइनस, वो किस तरह हमने देखना है। इधर पाई बाय टू कहाँ है, यहाँ pi by two minus theta था, मतलब पाई बाय टू में से कुछ माइनस हो रहा था, माइनस हो रहा तो पीछे जाएगा, अगर प्लस होता तो उसने आगे आना था, मतलब pi by two plus theta तो उसने इस क्वाड्रेंट में आ जाना था। Pi by two minus theta तो मतलब पीछे की तरफ जा रहा था, कुछ माइनस हो रहा था, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा था, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं, इसलिए हमने इसके साथ माइनस नहीं लगाया, प्लस ही लिखा रहने दिया। ठीक हो गया। उसके बाद देखें ये कॉज आया हमारे पास आया पाई बाय टू है, फ्रैक्शन में दे दिया गया तो कॉज का उलट क्या होता है हमारे पास साइन, वो लिख दिया, और पाई बाय टू में से थीटा माइनस हो रहा है, माइनस हो रहा है तो मतलब पाई बाय टू से पीछे की तरफ फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे पास सारे पॉजिटिव होते हैं तो इसके साथ पॉजिटिव का साइन आ गया। इसी तरह टेन का हमने देखा पाई बाय टू था तो टेन को उलट कॉट लिख दिया, और पाई बाय टू में से कुछ माइनस हो रहा है, इसका मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो इसका मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं तो ये हमारे पास पॉजिटिव ही आएगा। अब ये नीचे देखें, यहाँ pi by two plus theta दिया हुआ है, मतलब पाई बाय टू में कुछ ऐड हो रहा है। पाई बाय टू की वजह से पहले तो हमने साइन को कॉस में चेंज कर लिया, अब हमने देखना है यहाँ पे प्लस आएगा या माइनस, तो कैसे देखना है, पाई बाय टू में कुछ ऐड हो रहा है, मतलब पाई बाय टू से आगे, ये हमारे पास पाई बाय टू है, पाई बाय टू से आगे, आगे कौन सा हमारे पास क्वाड्रेंट आ रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट, और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन जो होता है हमारे पास वो पॉजिटिव होता है, इसलिए हमने इसके साथ पॉजिटिव का साइन लगाया है। ठीक है, देखना ये है कि ये उस क्वाड्रेंट में कौन सा होता है। अब हमने देखा cos pi by two, pi by two था, कॉस था तो हमने कॉस का उलट साइन लिख दिया है, और पाई बाय टू में कुछ ऐड हो रहा था, ऐड हो रहा था तो सेकंड क्वाड्रेंट आ गया। अब सेकंड क्वाड्रेंट में हमें देखना है कि जो कॉस होता है पॉजिटिव होता है या नेगेटिव, तो सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस हमारे पास नेगेटिव होता है क्योंकि पॉजिटिव सिर्फ साइन और कोसीकन होते हैं, तो हमने इसके साथ माइनस का साइन लगा दिया। उसी तरह हमने इसके साथ किया टेन जो होता है पाई बाय टू, पहले पाई बाय टू की वजह से टेन का उलट लिख दिया, कॉट लिख दिया। अब पाई बाय टू में कुछ ऐड हो रहा है, मतलब सेकंड क्वाड्रेंट है, तो टेन जो होता है वो सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, इसलिए हमने माइनस का साइन लगा दिया। अब देखिए ये हमारे पास आ गया sine pi minus theta, pi मतलब ये फ्रैक्शन में नहीं है, ये हमारे पास इस लाइन पे दे दिया गया। अगर इस लाइन पे आएगा तो हमने उलट लिखना है, अगर इस लाइन में आएगा तो हमने उसे यानी कि जो दिया गया वैसे लिखना है। पाई मतलब इस लाइन पे आ रहा है, मतलब वो फ्रैक्शन में नहीं है, तो जो हमने इधर लिखा हुआ था वही इधर लिख दिया। देखो साइन था हमने साइन ही लिख दिया, देखो कॉस में पाई था तो कॉस था हमने कॉस लिखा है, टेन तो हमने टेन ही लिखा है, यहाँ पे टेन था पाई था तो हमने पाई ही टेन ही लिखा है, हालांकि प्लस था या माइनस था, इस प्लस या माइनस को नहीं देखना, सिर्फ इस चीज़ को देखना है। फ्रैक्शन में नहीं है तो जो यहाँ लिखी वही लिख देनी है। यहाँ पे देखिए फ्रैक्शन में ये पाई नहीं था तो हमने कॉस था कॉस ही लिख दिया। यहाँ साइन में भी देख लें ये पाई बाय टू नहीं था पाई था तो हमने साइन का साइन ही लिख दिया है। ठीक है, अब हमने देखना है कि इनके साथ जो साइन है वो कौन से आएंगे, प्लस आएगा या माइनस आएगा, वो किस तरह देखना है। अब ये पाई में से कुछ माइनस हो रहा है, मतलब वन एटी में से कुछ माइनस हो रहा है, पाई में से कुछ माइनस हो रहा है मतलब पाई से पीछे, पाई यहाँ है कुछ माइनस हो रहा है तो मतलब उससे पीछे, उससे पीछे ये सेकंड क्वाड्रेंट है, तो सेकंड क्वाड्रेंट में जो हमारे पास साइन है वो क्या होता है पॉजिटिव, इसलिए हमने पॉजिटिव लगा दिया।
अब ये पाई में से कुछ माइनस हो रहा है, मतलब सेकंड क्वाड्रेंट, तो कॉस जो है वो सेकंड क्वाड्रेंट में हमारे पास नेगेटिव होता है, तो हमने माइनस लगा दिया। उसी तरह जो टेन होता है वो हमारे पास सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, इसके साथ भी माइनस लगा दिया। अब यहाँ पे देखिए इनका साइन, यहाँ भी पाई था, लेकिन यहाँ भी पाई था, लेकिन यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस क्यों आए, क्योंकि यहाँ पाई के साथ प्लस थीटा था, पाई बाय पाई में कुछ ऐड हो रहा था, पाई हमारे पास यहाँ था, उसमें कुछ ऐड हो रहा था, तो हमने आगे तो चाहे ज़रा सा भी ऐड हो रहा है, हमने जाना तो आगे की तरफ है ना, तो कौन सा क्वाड्रेंट आ गया, थर्ड। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन जो होता है हमारे पास नेगेटिव होता है, इसलिए हमने यहाँ पे माइनस का साइन लगाया। कॉस जो था पाई बाय टू में कुछ ऐड हो रहा था, मतलब third quadrant, cos third quadrant में क्या होता है नेगेटिव, तो हमने माइनस का साइन लगा दिया। टेन जो होता है थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, हमने पॉजिटिव का साइन लगाया, ठीक हो गया। उसी तरह ये देखें, अब ये आगे हमारे पास three pi by two, three pi by two मतलब फ्रैक्शन में आ गया, ये भी थ्री पाई बाई टू, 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 ये भी थ्री पाई बाई टू। Fraction में आ जाए तो मतलब उलट लिखना है, टेन की जगह कोट आ गया, यहाँ भी टेन की जगह कोट, कॉस की जगह उसको उलट साइन आ गया, कॉस की जगह साइन आ गया, यहाँ साइन की जगह कॉस और साइन की जगह कॉस आ गया। यहाँ उनमें कुछ माइनस हो रहा है, यहाँ ऐड हो रहा है। अब देखते हैं थ्री पाई बाई टू में से कुछ माइनस हो रहा है, थ्री पाई बाई टू हमारा यहाँ है, कुछ माइनस हो रहा है तो मतलब उससे पीछे की तरफ इस तरफ आना है, तो मतलब थर्ड क्वाड्रेंट माइनस हो रहा है थ्री पाई बाई टू तो थर्ड क्वाड्रेंट आएगा। थर्ड क्वाड्रेंट में सिर्फ टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। तो ये देखिए थर्ड क्वाड्रेंट में हमने सिर्फ टेन के साथ पॉजिटिव लगाया, बाकी इन दोनों के साथ हमने नेगेटिव का साइन लगा दिया, ठीक हो गया। अब उसके बाद देखिए थ्री पाई बाई टू में कुछ ऐड हो रहा है, ऐड हो रहा है मतलब थ्री पाई बाई टू से आगे, थ्री पाई बाई टू यहाँ है, इससे आगे, तो कौन सा क्वाड्रेंट आ गया, फोर्थ। फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सीकेंट पॉजिटिव होते हैं, उसके अलावा बाकी सारे नेगेटिव, इसलिए हमने ये कॉस वाला जो था उसके साथ पॉजिटिव लगाया, बाकी इन दोनों के साथ नेगेटिव लगा दिया, ठीक हो गया। अब ये नेक्स्ट देखें, इस इन सब में क्या है, टू पाई है, मतलब फ्रैक्शन में नहीं है। फ्रैक्शन में ना हो तो जो लिखा है वही लिख देना, साइन की जगह साइन, यहाँ भी साइन की जगह साइन लिख दिया, कॉस जो थे उनके भी आगे कॉस लिख दिया, टेन का भी हमने टेन लिख दिया। अब हम देखना है कि इनके साथ प्लस आएगा या माइनस, वो कैसे देखना है, two pi by two pi minus theta, मतलब टू पाई में से कुछ माइनस हो रहा था, टू पाई हमारे पास यहाँ, इसमें से कुछ माइनस हो रहा था, मतलब पीछे वाले क्वाड्रेंट की तरफ, फोर्थ क्वाड्रेंट, फोर्थ में सिर्फ कॉस और सीकेंट पॉजिटिव होते हैं, तो हमने कॉस के साथ पॉजिटिव लगा दिया, बाकी इन दोनों के साथ नेगेटिव लगा दिया। अब यहाँ पर देख के टू पाई में टू पाई प्लस थीटा, मतलब टू पाई में कुछ ऐड हो रहा था, टू पाई में कुछ ऐड हो रहा था, मतलब आगे की तरफ, आगे की तरफ कौन सा क्वाड्रेंट बन रहा था, फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो फर्स्ट में सारे पॉजिटिव होते हैं, इसलिए हमने इन सब के साथ पॉजिटिव का साइन लगा दिया, ठीक हो गया। अब हम इसका एक क्वेश्चन देखते हैं कि उसे कैसे सॉल्व करना है। अब देखिए साइन है पाई प्लस थीटा, पाई है मतलब इस लाइन में दे दिया गया, तो जो यही लिखा हुआ है हमने वही लिख लेना है, साइन थीटा। अब देखना है इसके साथ प्लस आएगा या माइनस, पाई में कुछ ऐड हो रहा है, मतलब पाई यहाँ कुछ ऐड हो रहा है तो इस क्वाड्रेंट में आएगा थर्ड में। अब थर्ड क्वाड्रेंट में जो साइन होता है हमारे पास क्या होता है, नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव सिर्फ टेन और कॉट होते हैं, तो इसके साथ माइनस आ गया, ठीक हो गया। और स्क्वायर था ऊपर, हमने वैसे ही स्क्वायर लगा दिया।
अब देखने हमने tan three pi by पहले देखिए थ्री पाई बाई टू है, थ्री पाई बाई टू मतलब फ्रैक्शन में आ गया है, इस लाइन में आ गया, फ्रैक्शन में आ गया है, तो हमने इसको उलट लिख देना है। टेन का उलट हमारे पास क्या होता है, कॉट थीटा आ गया। अब देखना है प्लस आएगा या minus, three pi by two में कुछ ऐड हो रहा है, थ्री पाई बाई टू यहाँ है, कुछ ऐड हो रहा है, मतलब ये वाला क्वाड्रेंट आ रहा है। इस क्वाड्रेंट में कॉज और सीकन पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे नेगेटिव होते हैं, तो इसके साथ साइन कौन सा आ जाएगा, नेगेटिव का। अब देखिए कॉट को, कॉट जो है हमारे पास थ्री, पहले देखिए थ्री पाई बाई टू है, थ्री पाई बाई टू अगर हमारे पास दे दिया गया तो हमने क्या लिखना है, इसका उलट लिखना है। कोट का उलट हमारे पास होता है tan, tan theta, three pi by two में से कुछ माइनस हो रहा था, थ्री पाई बाई टू में से कुछ माइनस हो रहा था, मतलब पीछे वाले पीछे वाला क्वाड्रेंट आएगा। और यहाँ पे हमारे पास टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं तो इसके साथ प्लस का साइन ही आएगा। अब देखें यहाँ पे हमारे पास आ गया पाई, पाई आ गया, ये वाला, ये वाली लाइन आ गई, मतलब फ्रैक्शन में नहीं है, तो जो लिखा हुआ है यहाँ पे हमने सेम एज इट इज़ वही लिख देना है। और पाई में से कुछ माइनस हो रहा है, ये पाई है इसमें से कुछ माइनस हो रहा है, मतलब से हमारे पास क्वाड्रेंट कौन सा आ जाएगा, सेकेंड वाला क्वाड्रेंट। और यहाँ पे ये हमारे पास कॉस जो होता है वो नेगेटिव होता है, तो हमने माइनस का साइन लगा दिया, ठीक हो गया। अब हमारे पास आ गया है टू पाई, टू पाई मतलब यही लाइन, यही वाली लाइन कोसीकन है, तो हमारे पास कोसीकन ही रहेगा। टू पाई में से कुछ माइनस हो रहा है, टू पाई में से कुछ माइनस हो रहा है मतलब पीछे वाला, यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास कोसीकन क्या होता है, नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ कॉज और सीकन पॉजिटिव होते हैं, तो नेगेटिव, यहाँ पे माइनस का साइन आ जाएगा, ठीक हो गया। ये इस तरह है थीटा, इस तरह लिख लें कि होल स्क्वायर था, ठीक हो गया। अब देखें स्क्वायर से माइनस इसका ख़त्म हो गया, हमारे पास आ गया साइन थीटा, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो गया, और ये माइनस स्क्वायर की वजह से ख़त्म हो गया। कोट क्या होता है, sine over cos over sine, हमने cos theta over sine theta लिख लिया, स्क्वायर भी था इसके ऊपर। टेन हमारे पास होता है sine square theta, sine theta over cos theta, square था तो हमने ऊपर लहदा लहदा से स्क्वायर लगा दिया। कॉस स्क्वायर थीटा माइनस जो था स्क्वायर की वजह से ख़त्म हो गया, और ये माइनस इस माइनस की वजह से प्लस हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा कोसीकन, कोसीकन उधर लिख लेते वन ओवर साइन होता है, साइन थीटा आ गया, ठीक हो गया। अब ये देखिए हमारा साइन के थीटा साइन के थीटा से कट गया, ये कॉस के थीटा कॉस के थीटा से कट गया, साइन थीटा साइन थीटा से कट गया, हमारे पास बाकी क्या बच गया, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा इसका आंसर था, ठीक हो गया। ये आप लोगों के जो तरीका मैंने बताया इसके लिए आप लोगों को ये सारी याद नहीं करनी पड़ेगी, सिर्फ आपने ये याद रखना है कि इस क्वाड्रेंट में कौन सा जो हमारे पास है वो पॉजिटिव है और कौन सा नेगेटिव है। और दूसरी ये चीज़ याद रखनी है कि पाई बाई टू कहाँ आता है, पाई कहाँ आता है, थ्री पाई बाई टू कहाँ आता है, टू पाई कहाँ आता है, वो याद रह जाएगा तो ये सारा हमारा खुद ही क्वेश्चन जो है टेन पॉइंट वन के सॉल्व हो जाएंगे।